जय माता दी दोस्तों तो कैसे हैं आप सब? तो दोस्तों फिर से हाजिर हूँ मैं एक नए वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, आज हम जानेंगे शारदीय नवरात्र के बारे में छोटी छोटी सी बातें और दोस्तों जानेंगे कि शुभ मुहूर्त कब का है, कलश स्थापना हमें किस समय करनी चाहिए। तो दोस्तों इस बार जो पहला नवरात्र है सात अक्टूबर को पड़ रहा है। इस दिन गुरुवार है दोस्तों, बहुत ही शुभ आ रहा है इस बार। सात अक्टूबर को है दोस्तों और घट स्थापना का जो मुहूर्त है प्रातः छः बजकर सत्रह मिनट से प्रारंभ हो जाएगा, जो कि सात बजकर सात मिनट तक रहने वाला है। और दोस्तों उसके बाद का जो मुहूर्त है वो सुबह नौ बज के तैंतीस मिनट से ग्यारह बज के इकतीस मिनट तक रहने वाला है दोस्तों। और दोस्तों उसके बाद का जो मुहूर्त है वो है दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट से शाम पाँच बजकर पाँच मिनट तक का रहेगा। तो दोस्तों पहला नवरात्रा है, माता शैलपुत्री जी की उपासना की जाती है। और दोस्तों आपको इस दिन पीले वस्त्र धारण करने हैं क्योंकि गुरुवार को पड़ रहा है, इसलिए पीले वस्त्र धारण करें, ये बहुत ही शुभ रहता है, बहुत ही लाभ प्राप्त होगा इससे आपको। और दोस्तों इस बार हो सके तो केले के पेड़ में जल अवश्य चढ़ा के आएँ और हल्दी का टीका लगा के आएँ और अपनी मनोकामना यदि आप बोलते हैं तो वो ज़रूर पूरी हो जाएगी दोस्तों। और दोस्तों इस बार आपको देसी घी का प्रयोग करना है पहले नवरात्रि में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, कोई भी दीपक ले लें, पीतल या मिट्टी का कोई भी दीपक हो दोस्तों, उसमें आपको एक रुपये का सिक्का डालना है और कलावे की बाती बनानी है। इस प्रकार से कलावे की बाती बना लें। और दोस्तों इसमें घी भर के ही आप माता रानी का अभिषेक करें, दीपक जलाएं, देसी घी का प्रयोग करें, तेल का प्रयोग ना करें। पहले दिन देसी घी का प्रयोग बहुत ही शुभ माना जाता है दोस्तों। और दोस्तों माता रानी का कोई भी भोग बनाएं उसमें भी देसी घी का ही प्रयोग करें, इससे आपको बहुत लाभ प्राप्त होगा और माता रानी प्रसन्न होंगी। और दोस्तों आप अगर व्रत रखते हैं और अपने खाने के लिए कुछ भी बनाते हैं उसमें भी घी का प्रयोग अवश्य करना चाहिए, आपको तेल का प्रयोग नहीं करना है, घी में बनाएं। और दोस्तों ये बहुत ही शुभ रहेगा इस बार घी का प्रयोग। आप गाय को भी रोटी खिलाएं तो उस पर घी लगा के अवश्य खिलाएं दोस्तों। तो दोस्तों ये थी छोटी छोटी सी बातें शुभ मुहूर्त कलश स्थापना का। और दोस्तों छोटी सी वीडियो है, अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर लें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और दोस्तों चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।